नमस्कार, आप देख रहे हैं Indian Prime News और मैं आपके साथ विजय यादव। तो चलते इस वक्त की बड़ी खबर की ओर।
बॉलीवुड इंडस्ट्री से सुसाइड का एक और मामला सामने आया। फिल्म एम एस धोनी के एक्टर संदीप नाहर ने पारिवारिक समस्याओं से तंग आकर सुसाइड कर लिया। पिछले साल ही फिल्म एम एस धोनी के लीड एक्टर सुशांत सिंह राजपूत के सुसाइड से हर कोई हैरान रह गया था। अब इसी फिल्म का हिस्सा रहे एक्टर संदीप नाहर के भी सुसाइड करने की खबर सामने आई है। संदीप पिछले कुछ समय से मानसिक रूप से ठीक महसूस नहीं कर रहे थे। सोशल मीडिया के जरिए उन्होंने अपना हाल बयां किया। हालांकि उनकी मौत के स्पष्ट कारण का पता अभी तक नहीं चल सका, मगर पुलिस को आशंका है कि संदीप ने आत्महत्या ही की है। संदीप नाहर ने Facebook पेज पर अपने जीवन की परेशानियां और पत्नी संग तल्ख रिश्ते के बारे में एक वीडियो भी बताया।
बट लाइफ स्मूथ नहीं चल रही, लाइफ में काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स हैं वो मैं मानता हूँ, लेकिन मैं आज मेंटली थोड़ा स्टेबल नहीं हूँ। स्टेबल इसलिए नहीं हूँ क्योंकि मेरी वाइफ कंचन शर्मा, वो हो क्या रहा है, डेढ़ दो साल से एक ट्रोमा से मैं निकल रहा हूँ और मैं उसको फेस भी कर रहा हूँ और उसको समझा समझा के थक चुका हूँ काफ़ी चीज़ों को। आ, वो एक ही पास्ट की बातें, एक ही बातें रिपीट करना, रोज़ लड़ना, तीन सौ पैंसठ दिन में से आ, मैं कह रहा हूँ दो सौ बार सुसाइड की बातें करना, मर जाऊंगी तुझे फंसा दूंगी, तेरा करियर स्पॉइल कर दूंगी, तेरे खानदान को फंसा दूंगी।
मौत के बाद कुछ लोगों ने इसे सुसाइड बताया, लेकिन गोरेगांव पुलिस की माने तो इस अभिनेता ने खुदकुशी की है या किसी और कारण से उसकी मौत हुई है, यह अभी तक साफ नहीं हुआ है। इसका पता पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने के बाद ही चलेगा। जिस तरह से संदीप नाहर ने मौत से पहले अपने Facebook पर एक वीडियो शेयर किया है, उससे भी यह मामला सुसाइड का ही लग रहा है। Sandeep Nahar Bollywood film M S Dhoni में अहम रोल में नजर आए थे। इसके अलावा वे अक्षय कुमार और भोजपुरी के सुपरस्टार खेसारी लाल यादव के साथ भी फिल्मों में काम कर चुके हैं। संदीप ने वीडियो के साथ एक नोट भी लिखा है, जिसमें वे अपनी पत्नी और उनके घर वालों पर उन्हें मेंटली टॉर्चर और ब्लैकमेल करने का आरोप लगाते नजर आ रहे हैं। वे ऐसी कई सारी घटनाओं के बारे में बात करते नजर आ रहे हैं, जिससे ये स्पष्ट हो रहा है कि पत्नी संग उनके रिश्ते ठीक नहीं थे और दोनों में आपसी समझ नहीं थी। दोनों में आए दिन झगड़ा होता रहता था। फिलहाल इस मामले पर आगे की पहल पोस्टमार्टम रिपोर्ट पर टिकी है, क्योंकि उसके आने के बाद ही ये पता चल पाएगा कि मामला सुसाइड का है या नहीं। Bureau report, I P N.